हेलो एब्रिवन मैं हूँ वैश नवी और आज का जो भी वीडियो है यह बहुत बेसिक लेवल का वीडियो है आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे बहुत लोगों को पता होगा कि आप Google Chrome में टैप को डुपिकेट कैसे कर सकते हैं बट बहुत लोग ऐसे भी है जिनको पता नहीं है कि टैप क्या होता है तो चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में टैप क्या है और टैप को डुपिकेट कैसे करते हैं यह जो आपको उपर बार दिख रहा है इसको टैब बार कहते हैं अब मैंने यहाँ पे एक टैब कोपन किया है तो अब हम इसको देखेंगे कि डुप्लिकेट कैसे करना है तो आपको सेंटी यहाँ पे राइट क्लिक करने उसके बात आपको यहाँ पे डुप्लिकेट का ऑप्शन मिलेगा यहाँ क्लिक करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टाप डुप्लिकेट हो गया है तो आप इस ते रहे से टाप को डुप्लिकेट कर सकते हैं इसके रिलेटेड अगर आपको कुछ डाउस है तो आप उझे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बता सकते हैं और अगर आपको लिक्स्ट वीडियो में तब तकी लिए गुडवन।